हाय दोस्तों, AK Trainer में आपका स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं complexometric titration. इसमें हम देखने वाले हैं आज इंट्रोडक्शन इसके, इसके classification, और ये बी फार्म फर्स्ट सेमेस्टर का है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक और सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
कॉम्प्लेक्सो मीन्स होता है टू या तो मोर, और मेट्रिक मीन्स होता है फॉर्मेशन। तो complexometric titration को किलेटोमेट्रिक भी बोलते हैं, क्योंकि इसमें जो किलेट्स यूज होते हैं इसी की वजह से किलेटोमेट्रिक भी इसको बोलते हैं। और जो complexometric titration होता है इसमें वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस होता है। क्या होता है? वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस होता है। फॉर्मेशन ऑफ कलर कॉम्प्लेक्स का, किसका? कलर कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होता है, जो कि जब इसका फॉर्मेशन होने के बाद जो हमको एंड पॉइंट मिलता है तो इससे हमें पता चल जाता है कि इसके बाद मुझे टाइट्रेशन नहीं करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इसमें कलर कॉम्प्लेक्स बना लेता है, इसी के वजह से इसको complexometric titration कहते हैं। अब इसका यूज क्यों करते हैं हम? तो इसका यूज क्यों करते हैं? क्योंकि इसमें डिफरेंट मेटल आयन जो कि सॉल्यूशन में, किसी सॉल्यूशन में प्रेजेंट होता है, तो उसको डिटेक्ट करने के लिए हम कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक का, का यूज करते हैं। एग्जाम्पल में देखते हैं, एक बीकर है, उसमें डिफरेंट डिफरेंट मेटल आयन है। अब इसको डिटेक्ट करने के लिए हम complexometric titration करते हैं। इसको डिटेक्ट करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट मेटल आयन को डिटेक्ट करने के लिए complexometric titration का यूज करते हैं। फिगर से देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो ब्यूरेट, ब्यूरेट में हम कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट फिल करेंगे जो कि EDTA होता है। EDTA क्या होता है? ये एक कीलेट से होता है। और कोनिकल फ्लास्क में हम सैंपल ले लिए, सैंपल में क्या लिए? मैग्नीशियम ले लिए सैंपल में, और साथ में इंडिकेटर ऐड कर दिए। इंडिकेटर कैसा होना चाहिए? इंडिकेटर एक स्पेशल होना चाहिए, स्पेशल इंडिकेटर होना चाहिए जो कि मेटल आयन इंडिकेटर होता है। क्या होता है? Metal ion indicator. और किसी इंडिकेटर का एग्जाम्पल हम EBT example है इसका इंडिकेटर का। बिफोर एंड पॉइंट में जब हम टाइट्रेशन करते हैं तो इसका क्या रिजल्ट देता है? तो बिफोर एंड पॉइंट में रेड वाइन कलर देता है ये। जब मेटल को, मेटल मतलब कि कोनिकल फ्लास्क में प्रेजेंट है, उसमें जब हम इंडिकेटर जब ऐड किए, जब वो दोनों रिएक्शन किए तो वो मेटल इंडिकेटर, इंडिकेटर कॉम्प्लेक्स बना लिया, मेटल इंडिकेटर कॉम्प्लेक्स बना लिया, जो कि ये बहुत ही वीक स्टेबल होता है। क्यों? क्योंकि इसका जो के एफ है ये बहुत कम होता है। तो के एफ क्या होता है? फॉर्मेशन कांस्टेंट होता है ये। और देखते हैं आफ्टर एंड पॉइंट में क्या है। तो आफ्टर एंड पॉइंट में ब्लू कलर देता है ये। जैसे कि इसमें मेटल इंडिकेटर बना लिया था कॉम्प्लेक्स, तो उसमें हम जब कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट ऐड किए, कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट में क्या हम लिए थे? ई डी टी ए लिए थे। ई डी टी ए जब हम इसमें मिलाना शुरू किए तो मेटल ई डी टी ए में कॉम्प्लेक्स में कन्वर्ट हो गया। किसमें? मेटल ई डी टी A complex में कन्वर्ट हो गया और जो इंडिकेटर था वो फ्री हो गया। वो क्या हो गया? फ्री हो गया है। और ये जो मेटल ई डी टी ए है ये बहुत ही ज़्यादा स्टेबल होता है। क्यों? क्योंकि इसका जो फॉर्मेशन कांस्टेंट है वो हाई होता है। अब इसका classification देखते हैं। तो classification में, और इसको हम बोलते E D T A titration technique भी इसको हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं? E D T A technique titration भी हम इसको बोलते हैं। और ये कितने डिफरेंट में है? तो ये हमारा फोर डिफरेंट में है। एक तो डायरेक्ट, डायरेक्ट टाइट्रेशन होता है, एक तो बैक टाइट्रेशन होता है, रिप्लेसमेंट टाइट्रेशन होता है, एल्कलीमेट्री टाइट्रेशन होता है जिसे इनडायरेक्ट टाइट्रेशन भी बोलते हैं। तो पहला देखते हैं डायरेक्ट टाइट्रेशन। तो डायरेक्ट टाइट्रेशन में क्या होता है, स्टैंडर्ड में यानी कि ब्यूरेट में हम ई डी टी ए फिल कर देते हैं और जो कोनिकल फ्लास्क में मेटल आयन है उसको हम इसमें धीरे धीरे हम ऐड करते हैं। और हमको कब तक ऐड करना है इसको, जब तक इसमें एंड पॉइंट तक न पहुंच जाए तब तक हम उसको ई डी टी ए को धीरे धीरे ऐड करते रहेंगे। कब तक? जब तक इसमें एंड पॉइंट न आ जाए तब तक हम इसको ऐड करते रहेंगे। ये हमारा क्या है, डायरेक्ट टाइट्रेशन। ये बहुत ही सिंपल होता है, बहुत ही सिंपल तरह का होता है। अब बैक टाइट्रेशन देखते हैं। तो बैक टाइट्रेशन क्यों करते हैं और इसका करने का ज़रूरत क्या है? तो बैक टाइट्रेशन इसलिए करते हैं जैसे कि ब्यूरेट में जो फील है E D T A, E D T A जो फील है ब्यूरेट में उसका हमको क्वांटिटी पता है, यानी कि सौ परसेंट हमको पता है। और जो इसमें कोनिकल फ्लास्क में है मैग्नीज, मैंने सैंपल में ले लिया मैग्नीज, जो कि इसका हमको नहीं पता है कितना क्वांटिटी में है कितना नहीं पता, नहीं हमको नहीं पता है। तो जब हम टाइट्रेशन स्टार्ट करते हैं तो ये जितना कंज्यूम करता है, ये कितना इसमें आ जा रहा है। अगर मान लिया कि इसमें अस्सी परसेंट सॉल्यूशन आ गया और मेरा बीस परसेंट बच गया है। तो इससे हम ये पता कर सकते हैं कि जो इसकी क्वांटिटी है मैग्नीज की, वो भी अस्सी परसेंट उसका रिजल्ट देगा, यानी कि अस्सी परसेंट इसका कंसंट्रेशन इसमें है, इसकी होती है सैंपल की। और जो पता होने के बाद जो इसके एक्सेस अमाउंट में कितना बच रहा है हमारा बीस परसेंट, इससे भी हम पता कर सकते हैं कि अगर बीस परसेंट बचा तो कितना कंज्यूम किया है, तो वो अस्सी परसेंट है। उसके बाद क्या करते हैं, उसका हम जिंक के सहायता से डिटर्मिनेशन कर लेते हैं। डिस्प्लेसमेंट टाइट्रेशन क्या होता है, इसके नेक्स्ट टाइम देखते हैं क्या है। तो डिस्प्लेसमेंट टाइट्रेशन, तो इसको हम फिगर से समझेंगे। ब्यूरेट में हमने मैग्नीज ले लिया और कोनिकल फ्लास्क में हम मैग्नीशियम प्लस इंडिकेटर ऐड कर दिए। अब क्या करेगा, ये जो मैग्नीशियम है इंडिकेटर से रिएक्ट करेगा। जब ये रिएक्ट करेगा तो ये मैग्नीशियम इंडिकेटर में चेंज कर देगा, जो कि ये बहुत ही कम स्टेबल होता है। क्यों? क्योंकि इसका जो कांस्टेंट फॉर्मेशन होता है वो बहुत लो होता है, इसलिए ये कम स्टेबल होता है। अब उसमें हम धीरे-धीरे मैग्नीज ऐड करते हैं, तो जैसे कि हम धीरे-धीरे मैग्नीज ऐड करेंगे तो ये जो बॉन्ड बना था मैग्नीशियम और इंडिकेटर के बीच में ये ब्रेक होने लगेगा। जब ब्रेक होगा तो ये मैग्नीज इंडिकेटर में कन्वर्ट हो जाएगा। किसमें? मैग्नीज इंडिकेटर में कन्वर्ट हो जाएगा, जो कि ये बहुत ही स्ट्रांग स्टेबल होता है, क्योंकि इसकी के एफ जो है फॉर्मेशन कांस्टेंट वो बहुत ही हाई होता है, इसलिए। अब देखते हैं इनडायरेक्ट टाइट्रेशन क्या है। तो इनडायरेक्ट टाइट्रेशन जो कि मैग्नीज जो कि कोनिकल फ्लास्क में लिए और ईडीटीए ब्यूरेट में फिल करने के बाद, और उसमें जो ईडीटीए होता है वो कुछ प्रोटॉन डोनेट करेगा, इसमें से जो कि H two X minus two बाहर निकल जाएगा। जब हम इसको इसमें धीरे धीरे जब हम ऐड करते हैं ईडीटीए को कोनिकल फ्लास्क में, तो ये कितना कंज्यूम करेगा। मान लिया कि पचास परसेंट ये कंज्यूम किया, अब पचास परसेंट एक्सेस अमाउंट में रह गया। तो इससे हम ये पता कर सकते हैं कि जो मैग्नीज में कंसंट्रेशन है उसकी कितने पचास परसेंट वो यूज इसकी है। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।